शुक्रवार दोपहर बाद kanpur का बेकनगंज इलाका उपद्रवियों के चलते दहल उठा। दो समुदायों के बीच हुई हिंसा में पुलिस ने अब तक 3 FIR दर्ज की हैं, जिसमें 40 लोगों को नामजद आरोपी बनाया गया है। वहीं 1000 से ज्यादा अज्ञात लोगों को भी आरोपी बनाया है। वहीं अब तक मामले में 35 लोगों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है। CM yogi ने आरोपियों पर गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई करने और उनकी संपत्ति जब्त करने का सख्त आदेश दिया है। उधर हिंसा में 13 पुलिस कर्मियों के भी घायल होने की खबर है, जबकि दोनों पक्षों के 30 से ज्यादा लोग जख्मी हुए हैं। इसके अलावा उपद्रवियों की ओर से वाहनों को भी नुकसान पहुंचाया गया, साथ ही कई दुकानों में लूटपाट की भी कोशिश की गई। वहीं पुलिस अब सीसीटीवी और वीडियो फुटेज के जरिए आरोपियों की पहचान करने में जुटी है। ADG law and order Prashant Kumar ने बताया कि घटना की गंभीरता के चलते इलाके को छावनी में तब्दील कर दिया गया है। जिन लोगों ने भी उपद्रव किया है उनकी पहचान की जा रही है।
जिस भी व्यक्तियों ने वहाँ उपद्रव किया है उसकी पहचान की जा रही है। अब तक 18 लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं तथा हमें पर्याप्त मात्रा में वीडियो फुटेजेस मिल गए हैं, जिसके आधार पे हम आगे की कार्रवाई करेंगे। उपद्रवियों के साथ साथ जो षड्यंत्रकारी हैं उनके विरुद्ध गैंगस्टर की कार्रवाई की जाएगी तथा उनके संपत्ति को भी जब्त या ध्वस्त कराया जाएगा। इसके अतिरिक्त वहाँ के अधिकारियों को ये निर्देश दिए गए हैं कि राउंड the clock police और प्रशासन की ड्यूटी लगे तथा हर हालत में शांति व्यवस्था बरकरार रहे।
गौरतलब है कि kanpur के बेकनगंज थाने की नई सड़क इलाके में जुम्मे की नमाज के बाद से कुछ लोगों ने वहां की दुकानों को बंद करने का प्रयास किया। दरअसल बीजेपी नेता nupur sharma पर एक टीवी डिबेट में islam के खिलाफ विवादित टिप्पणी का आरोप है। nupur sharma के विरोध में kanpur में बाजार बंद करने की कोशिश थी, जिस पर दूसरे पक्ष ने जमकर विरोध किया और हालात बिगड़ गए। दो पक्षों के बीच हुए टकराव में जमकर पत्थरबाजी हुई। उपद्रव की खबर मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंची और हालात संभालने की कोशिश की, तो पुलिस पर भी जमकर पथराव हुआ, जिसके बाद सीसीटीवी फुटेज देखकर पत्थरबाजों को पुलिस पकड़ने का काम कर रही है। मालूम हो कि उपद्रव वाली जगह से 50 किलोमीटर दूर राष्ट्रपति ramnath kovind, pm modi, governor Anandiben Patel और CM yogi एक कार्यक्रम में हिस्सा ले रहे थे। ऐसे मौके पर kanpur में कानून व्यवस्था भंग होने पर सियासी हमले भी शुरू हो गए हैं। नेता विपक्ष akhilesh yadav ने बीजेपी नेता nupur sharma को गिरफ्तार करने की मांग की है।
वहीं बसपा सुप्रीमो मायावती ने ट्वीट किया है कि माननीय राष्ट्रपति प्रधानमंत्री जी के यूपी दौरे के दौरान ही kanpur में दंगा व हिंसा भड़काना अति दुखद, दुर्भाग्यपूर्ण व चिंताजनक तथा पुलिस खुफिया तंत्र की भी विफलता का द्योतक। सरकार को समझना होगा कि शांति व्यवस्था के अभाव में प्रदेश में निवेश व यहाँ का विकास कैसे संभव है। उधर कांग्रेस ने ट्वीट कर लिखा है कि भाजपा ने भीड़ तंत्र के रूप में जो भस्मासुर पाले हैं, अब वे रंग दिखा रहे हैं।